गंगा जमुना परिसर में देह व्यवसाय दोबारा पनपने और नाबालिग लड़कियों को बंधक बनाए रखने की जानकारी मिलने पर सी पी अमितेश कुमार ने मंगलवार को पूरे परिसर में तहकीकात शुरू करने के निर्देश दे दिए हैं। D C P zone three Gorakh Bhamre के नेतृत्व में भारी बंदोबस्त के साथ पुलिस परिसर में दाखिल हुई। अचानक पुलिस की छापेमारी शुरू होने से परिसर में हड़कंप मच गया। सेक्स रैकेट चलाने वाली महिलाओं ने अपने घरों के दरवाजे तक बंद कर दिए। पुलिस ने तीन बिल्डिंगों का चप्पा चप्पा छान मारा। बत्तीस युवतियां देह व्यापार में लिप्त मिली, लेकिन कोई भी नाबालिग लड़की हाथ नहीं लगी। पुलिस को जानकारी मिली कि परिसर में दोबारा गतिविधियां तेज हो गई हैं। अन्य राज्यों से नाबालिग लड़कियों को लाकर बंधक बनाया जा रहा है, उनसे जबरन देह व्यवसाय करवाया जा रहा है। मंगलवार की दोपहर बारह बजे के दौरान पुलिस ने परिसर में छापामार कार्रवाई की। पुलिस की कार्रवाई से बचने के लिए महिलाओं ने घरों के दरवाजे तक बंद कर लिए। महिला पुलिसकर्मियों के मदद से सभी मकान खुलवाए गए। यहाँ मिली बत्तीस युवतियों में से तीन ऐसी थी जिन्हें पुलिस पहले ही रेस्क्यू कर चुकी है। उस समय तीनों नाबालिग थी, लेकिन अब बालिग हो गई है। सभी तहखाने की जांच की गई, लेकिन कोई भी नाबालिग लड़की हाथ नहीं लगी।
गंगा जमुना येथे काही अल्पवयीन मुली असल्याची माहिती आमच्याजवळ होती, त्यामुळं आम्ही गुन्हे शाखा आणि सामाजिक सुरक्षा विभाग तिघांनी कंबाईन मिळून संयुक्तिक एक कारवाई करण्यात आली आहे. सध्या कारवाई सुरू आहे, पंचनामा कारवाई सु सुरू करण्यात आलेली आहे. संपूर्ण माहिती मिळताच पुढील आपल्यास माहिती देण्यात येईल. सर्व टीम वेगवेगळ्या तयार केल्या होत्या, सगळे पंटर्स आम्ही वेगवेगळे पाठवले होते. आता संयुक्तिकरित्या माहिती आल्यावर आपणास देण्यात येईल.
INBCN news के लिए कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।